ग्लोमलाजेशन के मोदी राज में कई एहम चीजों का अक्स बदल रहा है लोगतंत्र का दरखता चाता खंबा, मीडिया भी अपनी विश्वसनीता को लेकर संधे के दारे में है सवालों का बुनियादी पैमाना बदल रहा है सवाल पूछे जाने के हग का फैसला भी अब पत्रकारों के पास नहीं रहा बीते दिनों जब देश के जाने माने टीवी पत्रकार पुन्य प्रसून वाचपेई ने देश के एक बड़े न्यूस चैनल एबेपी न्यूस के जरिये जब सत्तारूर भाचपा पर तीखे सवाल के गोले दागे तो अपनी नौकरी से हाथ दो बैठे है पर मोधी सरकार की नाक में दम कर देने वाले पुन्य प्रसून नौकरी जाने से परिशान नहीं है और मोधी सरकार पर अपने तीखे हमले जारी रखे है पंगा अगस से ठीक एक दिम पहले 14 अगस्त 2018 को उन्होंने सोशल मीडिया के ताकतवर हथिया ट्विटर के जरिये सरकार से दो तीखे सवाल किये उनका पहले सवाग ये था कि किसानों के कल्याण का जिक्र अलाल के लिए से हुआ था और फिर क्रिशी कल्याण सेस लगा कर जनता से 8,389.15 करोन रुपे वसूले गए और फिर क्रिशी कल्याण कोश में 3,596.28 करोन रुपे जमा कर दिये गए मगर बाकी 4,782.87 करोन गए कहा इस बार पियम लाल किले से क्या कहेंगे पहले सवाल के बाद उन्होंने दूसरा सवाग दागा कि स्वक्ष भारत का अईलान लाल किले से हुआ था स्वक्षता के लिए जनता पर सेस लगा वसूला गया 16,401.13 करोन राश्टी स्वक्षता कोश में डाला गया 12,400 करोन लेकिन बाकी का 4,001.13 करोन कहां गया तो इस बार पियम लाल किले से क्या बोलेंगे ऐसे कई सवालों के साथ पन्य प्रसून वाच्पई बागी अंदाज में है सरकार परिशान है लोगतंत्र के जरजर हो चुके चौथे खंबे में थोड़ी सी सिमेंट अभी बाकी है NTI Pocket TV के लिए नीरज वर्मा के रेपोर्ट हमारे वीडियोज को देखने के बार लाइक और सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलेंगे